हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट कर दें। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में निम्न का कार्यक्षेत्र पर्यावरण रहा। इसका आंसर है सुंदरलाल बहुगुणा। सुंदरलाल बहुगुणा ने चिपको आंदोलन को विश्व स्तर पर फैलाया था। इन्हें पर्यावरण के क्षेत्र में 2009 में पद्म विभूषण प्राप्त हुआ। इन्होंने हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा दिया था। सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में उत्तराखंड से किसने मुख्य भूमिका अदा की थी? इसका आंसर है कालू मेहरा ने। कालू मेहरा ने क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया था। गोविंद वल्लभ पंत को हिमालय पुत्र कहा जाता है और इन्हें उन्नीस सौ सत्तावन में भारत रत्न प्राप्त हुआ। भारत रत्न प्राप्त करने वाले ये उत्तराखंड के प्रथम व एकमात्र व्यक्ति है। हरगोविंद पंत को अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहा जाता है और इनका जन्म अल्मोड़ा में हुआ था। मोहन सिंह मेहता ने 1921 में कत्यूर में कुमाऊं परिषद की शाखा गठित की और ये उत्तराखंड से जेल जाने वाले प्रथम स्वतंत्रता सेनानी थे। किसके प्राण उत्सर्ग के अंततः टिहरी की जनता को राजशाही से मुक्ति मिली? इसका आंसर है श्रीदेव सुमन। श्रीदेव सुमन 25 जुलाई 1944 को चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद शहीद हुए। इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस में देहरादून में प्रजामंडल की स्थापना की थी और 1938 में दिल्ली में गढ़देश सेवा संघ की स्थापना की थी, जिसका बाद में नाम हिमालय सेवा संघ हो गया। हरगोविंद पंत को अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहा जाता है। तिलाड़ी नरसंहार घटित हुआ था। इसका आंसर है 30 मई 1930 ईस्वी को। इसे रवाई कांड भी कहते हैं। 23 अप्रैल 1930 को पेशावर कांड हुआ था, जिसके नायक चंद्र सिंह गढ़वाली थे। चंद्र सिंह गढ़वाली को निहत्थे अफगानों पर गोली चलाने का आदेश अंग्रेज अधिकारी रिकेट ने दिया था। हरेला क्या है? इसका आंसर है त्योहार। हरेला उत्तराखंड का त्योहार है और हरेली छत्तीसगढ़ राज्य का त्योहार है। उत्तराखंड की महिलाओं का प्रसिद्ध परंपरागत आभूषण तिलहरी पहना जाता है। इसका आंसर है गले में। गले के अन्य आभूषण चंद्रहार, जिसे लोकेट भी कहते हैं, हंसुला, गुलबंद, चरेया, चरियो है। निम्न पर विचार कीजिए। एक तरफ राष्ट्रीय उद्यान दिए हैं और एक तरफ उद्यान से होकर बहने वाली नदी दी है। निम्न युग्मों में कौन सा सही सुमेलित है? ऑप्शन देखते हैं।
कार्बेट नेशनल पार्क से अलकनंदा, ऑप्शन ए सुमेलित नहीं है। फूलों की घाटी से यमुना, ऑप्शन बी भी सुमेलित नहीं है। गंगोत्री नेशनल पार्क से रामगंगा, ऑप्शन सी भी सुमेलित नहीं है। ऑप्शन डी इसका सी आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। किसाऊ बांध खालिस्तान नदी पर बना है। इसका आंसर है टोंस नदी पर। निम्न नदियों में कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है? इसका आंसर है इंद्रावती, जबकि सोन, गोमती और यमुना गंगा की सहायक नदी है। उत्तराखंड की प्रसिद्ध नंदा राजजात 2014 में किस अवधि में संपन्न हुई? इसका आंसर है 18 अगस्त से 6 सितंबर के मध्य। उत्तराखंड में सबसे बड़ा अल्पसंख्यक धर्म कौन सा है? इसका आंसर है मुस्लिम धर्म। प्राचीन शैल चित्रों वाली लखू गुफा स्थित है। इसका आंसर है अल्मोड़ा जिले में। लखू गुफा सुयाल नदी के तट पर स्थित है। निम्न में से कौन सी नदी का स्रोत हिमनदों में नहीं है? इसका आंसर है कोसी नदी। यमुना नदी यमुनोत्री हिमनद से निकलती है। अलकनंदा नदी सतोपंथ हिमनद से निकलती है और मंदाकिनी नदी चौराबाड़ी ताल से निकलती है। नंधौर दून किस जनपद में स्थित है? इसका आंसर है नैनीताल जनपद में। हिमालय में मुख्य सीमा भ्रंश एमसीटी पृथक करता है। इसका आंसर है मान हिमालय एवं लघु हिमालय को। लघु हिमालय एवं बाह्य हिमालय को मेन बाउंड्री फॉल्ट अलग करता है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर है हरिद्वार में। निम्न में कौन सा जलाशय उत्तराखंड में स्थित है? इसका आंसर है उपर्युक्त सभी। उत्तराखंड के उधम सिंह नगर में नानक सागर, हरिपुरा और बेगुल डैम स्थित है। प्रसिद्ध धारी देवी मंदिर स्थित है। इसका आंसर है श्रीनगर के नजदीक। कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? इसका आंसर है बसंत देव। निम्न में नानक सागर बांध किस जनपद में स्थित है? इसका आंसर है उधम सिंह नगर में। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व है। इसका आंसर है एक सौ नवासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और उत्तराखंड जनसंख्या घनत्व के मामले में भारत में 25वां स्थान रखता है।
श्री चंडी प्रसाद भट्ट को एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है, वह पुरस्कार है। इसका आंसर है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। चंडी प्रसाद भट्ट को उन्नीस सौ बयासी में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त हुआ। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार फिलीपींस देश द्वारा दिया जाता है। चंडी प्रसाद भट्ट को 2005 में पद्म भूषण प्राप्त हुआ। निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों को उनके क्षेत्रफल के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। गोविंद नेशनल उद्यान की स्थापना 1980 में हुई थी। कार्बेट नेशनल उद्यान की स्थापना 1936 में हुई थी। नंदा देवी नेशनल उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। गंगोत्री नेशनल उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। इन्हें क्षेत्रफल के घटते क्रम में लगाना है। पहले नंबर पर गंगोत्री नेशनल उद्यान आएगा, उसके बाद नंदा देवी नेशनल उद्यान आएगा और उसके बाद कार्बेट नेशनल उद्यान आएगा और उसके बाद गोविंद नेशनल उद्यान आएगा। इसका आंसर होगा दो चार तीन एक। ऑप्शन देखते हैं, दो चार तीन एक, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। विश्वेश्वर दत्त सकलानी को खालिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। इसका आंसर है वृक्ष मानव। इन्हें उन्नीस सौ छियासी में इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार प्राप्त हुआ। हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल एवं ट्रस्ट की स्थापना किसने की? इसका आंसर है स्वामी राम ने। स्वामी राम ने देहरादून में उन्नीस सौ नवासी में हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल एवं ट्रस्ट की स्थापना की थी। नारायण दत्त तिवारी उत्तराखंड के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री थे। गोविंद वल्लभ पंत को उन्नीस सौ सत्तावन में भारत रत्न प्राप्त हुआ और इनका उपनाम हिमालय पुत्र है। हेमवती नंदन बहुगुणा का उपनाम हेमपुत्र या धरती पुत्र है और इन्हें पर्वत पुत्र व गढ़वाल का चंदन की उपाधि प्राप्त है। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।